नमस्कार, मैं शिवानी Bihari news में आप सभी का स्वागत करती हूँ। भारत की जलवायु में अमरूद इतना घुल मिल गया है कि इसकी खेती यहाँ अत्यंत सफलतापूर्वक की जाती है। आपको बता दें कि सत्रहवीं शताब्दी में यह भारतवर्ष में लाया गया। अधिक सहनशील होने के कारण इसकी खेती अनेक प्रकार की मिट्टी तथा जलवायु में की जा सकती है। सर्दी के मौसम में यह इतना अधिक तथा सस्ता प्राप्त होता है कि लोग इसे निर्धन जनता का एक फल कहते हैं। यह स्वास्थ्य के लिए अत्यंत लाभदायक फल है। इसमें विटामिन सी अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके अतिरिक्त विटामिन ए तथा बी भी पाए जाते हैं। इसमें आयरन, फास्फोरस अधिक मात्रा में होते हैं। आपको बता दें कि अमरूद की बागवानी भारत के सभी राज्यों में की जाती है। अमरूद की खेती अधिक तापमान, गर्म हवा, वर्षा, लवणीय या कमज़ोर मिट्टी, कम जल या जल भराव की दशा से अधिक प्रभावित नहीं होता है। यह जितनी आसानी से आपको मिल जाता है, इसके उतने ही अनमोल फायदे हैं। अमरूद मीठा और स्वादिष्ट फल होने के साथ-साथ कई औषधीय गुणों से भरा हुआ है। सर्दियों में अमरूद खाने के फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। आइए इन्हीं कुछ फ़ायदों से रूबरू करते हैं। अमरूद हाई एनर्जी फ्रूट है जिसमें भरपूर मात्रा में विटामिन और मिनरल्स पाए जाते हैं। ये तत्व हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। अमरूद में पाया जाने वाला Vitamin B-9 शरीर की कोशिकाओं और डीएनए को सुधारने का काम करता है। दांत के रोगियों के लिए अमरूद रामबाण साबित होता है। अमरूद के पत्तों को चबाने से दांतों के और दांतों से संबंधित रोग भी दूर हो जाते हैं। रोजाना अमरूद खाने से आपका मेटाबॉलिज्म मजबूत होता है, जिससे आपके शरीर का कोलेस्ट्रॉल भी नियंत्रित करने में आपकी मदद मिलती है। कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल रहने से दिल की बीमारी के खतरे को भी आसानी से कम किया जा सकता है। अमरूद वजन कम करने में भी मददगार है। इसमें कैलोरी बहुत कम और फाइबर ज़्यादा होता है। एक अमरूद में लगभग 112 कैलोरी होती है, जिससे बहुत समय तक भूख का एहसास नहीं होता और धीरे-धीरे आपका वजन वजन कम होना शुरू हो जाता है। विटामिन ए आंखों को स्वस्थ रखने का काम करता है। अमरूद में पाए जाने वाले पोषक तत्व मोतियाबिंद बनने की संभावना को कम करते हैं। इसे खाने से कमज़ोर आंखों की रोशनी बढ़ने लगती है। मैग्नीशियम तनाव के हार्मोन्स को कंट्रोल करने का भी काम करता है, जो अमरूद में भरपूर मात्रा में होता है। दिन भर की थकावट दूर करना चाहते हैं तो अमरूद खाएं। इससे मानसिक रूप से थकान नहीं होती। अमरूद पर नमक और काली मिर्च लगाकर खाने से कफ दूर होता है। वहीं पके अमरूद के बीजों को खाने के बाद पानी पीने से जुकाम से भी राहत मिलती है। अमरूद के साथ साथ ही इसकी पत्तियां भी फायदेमंद है। अमरूद की पत्तियों में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो त्वचा की उम्र बढ़ाने वाले फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करते हैं। ये त्वचा को साफ करते हैं और रंगत को निखारते हैं और एजिंग के निशान भी साफ कर देते हैं। अमरूद की कुछ पत्तियां लें और उसे ब्लेंड कर लें और इसमें दो चम्मच दही डालकर मिक्स करें और ये फेस पैक पंद्रह मिनट के लिए चेहरे पर रखें और फिर फेस को ठंडे पानी से धो। तो ये रहे अमरूद खाने के अनमोल फ़ायदे। फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।